Libre Office Math पर spoken tutorial में आपका इस्तिक्बाल है। इस tutorial में हम मंदर जजैल के बारे में सीखेंगे। Greek characters का इस्तमाल करना जैसे अलफा, बीटा, थीटा और पाई, brackets इस्तमाल करना, quadratic equation को हल करने के एकदाम याने steps लिखना। चलिए सीखते हैं कि किस तरह math का इस्तमाल करते हुए Greek characters लिखते हैं। इसके लिए चलिए सबसे पहले writer document मिसाल जिसको हमने गुजिश्टा tutorial में बनाया था, जो कि है math.example1.odt खोलते हैं। Gray box जिसमें हमने formula लिखे थे, इस पर double click करें। ये math formula editor और elements window open करेगा। चलिए formula editor के border पर click करते हैं और इसको dying की और drag और drop करें। ये बहतर दिखावट के लिए writer window को maximize करेगा। अब Greek characters, मसलन, alpha, beta, theta और pi रियाजी formula में एक जैसे होते हैं। लेकिन elements window में हम ये characters नहीं पाएंगे। हम फीसद निशान के आगे अंग्रेजी में character का नाम इस्तमाल करके इन्हें बराहरास्त लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पर pi लिखने के लिए हम formula editor में सिर्फ percent pi लिखते हैं। छोटे character लिखने के लिए character का नाम छोटे हरूफ में लिखें। मिसाल के तौर पर alpha को छोटे हरूफ में लिखने के लिए type करें percentage alpha या percentage beta। बड़े हरूफ का character लिखने के लिए character का नाम बड़े हरूफ में लिखें। मिसाल के तौर पर gamma को बड़े हरूफ में लिखने के लिए type करें % gamma या % theta। Greek characters डालने का एक और तरीका है Tools menu से Catalog इस्तमाल करें Symbol Set में Greek मुंतखब करें और फहरिस्त में से Greek हरूफ पर डबल क्लिक करें Greek हरूफ के लिए Markup पर तवज्जा दें जो Alpha है जो कि फहरिस्त के नीचे दिखाया गया है तो इस तरह से हम एक फॉर्मुले में Greek हरूफ इस्तमाल कर सकते हैं दीगर Greek characters के Markup जानने के लिए Symbols Catalog को Explore याने खोजबीन करें चलिए अब सीखते हैं कि अपने फॉर्मुलू में ब्रैकेट किस तरह इस्तमाल करते हैं Math को Formula के Operation की तर्तीब की मालूमात नहीं होती इसलिए हमें Operation की तर्तीब को बताने के लिए brackets याने cos का इस्तमाल करना होगा मिसाल के तरपर हम किस तरह लिखें कि पहले X और Y को शामिल करें फिर नतीजे से 5 को तक्सीम करें हम लिख सकते हैं 5 over X plus Y अब क्या ये वाकई वही है जो हम लिखना चाहते थे नहीं हम पहले X और Y को शामिल करना चाहते हैं और ये हम X और Y के आगे पीछे करली ब्रैकेट्स को लगा कर सकते हैं और मार्क अप ऐसे नजर आएगा 5 और X प्लस Y करली ब्रैकेट्स में लहाज़ ब्रैकेट्स का इस्तमाल फॉर्मॉले के आपरेशन की तर्तीब का तायून करने में मदद करता है चलिए सबसे उपर फाइल मेन्यू का इस्तमाल करते हुए और सेव मुन्तखब करके अपने काम को सेव करते हैं चलिए अब एक कॉड्रेटिक एक्वेशन को हल करने के स्टेप्स यानि अमल को लिखते हैं राइटर डॉकुमेंट में हम कंट्रोल और एंटर दबाकर नए पेज में जाएंगे चलिए लिखते हैं और इंसर्ट, अबजेक्ट, फॉर्मुला मेन्यू में से मैथ लाते हैं मैंने पहले ही कॉड्रेटिक एक्वेशन टाइप किया है मैं इसे कट और पेस्ट करूंगा जिससे वक्त की बचत होगी तो ये कॉड्रेटिक एक्वेशन है जिसे हम हल करेंगे इसको हल करने के लिए हम स्क्रीन पर नजर आने वाला कॉड्रेटिक फॉर्मुला इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ A, X सुक्वेड डर्म का कोईफिशन्ट है, B, X का कोईफिशन्ट है और C, कॉंस्टन्ट है और हम फॉर्मुले में A के लिए 1, B के लिए माइनस 7 और C के लिए 3 वैल्यू रखकर एक्वेशन को हल कर सकते हैं लहाजा सबसे पहले चलिए कॉड्रेटिक एक्वेशन्ट जिसे हमें हल करना है इसका मारकप लिखते हैं सबसे पहले हम इंसर्ट, औबजेक्ट, फॉर्मुला मेन्यू में से मैथ लाते हैं फॉर्माट एडिटर विंडो में दर्जेल तरीके से मारकप लिखते हैं चलिए बहतर पढ़ने लायक बनाने की खातिर खाली लाइन्स को डालने के लिए दो निव लाइन्स लिखते हैं एंटर दबाएं और लिखें कॉड्रेटिक फॉर्मुला फिर एंटर दबाएं एक पेचीदा फॉर्मुले को हल करने के लिए बहतरीन तरीका ये है कि फॉर्मुले को हिस्सु में तकसीम करके सबसे अंदरूनी एलिमेंट से आगाज करें और फिर इन एलिमेंट्स के साथ हम अपना काम कर सकते हैं लहाजा हम सबसे पहले सबसे अंदरूनी स्क्वार रूट फंक्शन लिखेंगे और मार्क अप है स्क्वार रूट ओफ बी स्क्वारड माइनस फोर ए सी करली ब्रैकेट्स में अब हम उपरी एक्सप्रेशन में माइनस बी प्लस और माइनस का इजाफा करेंगे और इनको करली ब्रैकेट्स के अंदर रखेंगे करली ब्रैकेट्स के एक और सैट को जोड कर हम उपर दी हुई एक्सप्रेशन को निूमरेटर बनाएंगे expression में over 2a जोड़े और फिर शुरू में x equals जोड़े equal to अलामत का अहाता की हुई दो लंबी gaps यानी खाली जगहूं के साथ और ये quadratic formula है इस तरह से हम पेचीदा formula को हल करते हैं और हिस्सुं को जोड़ कर इनको बनाते हैं अब चलिए बाकी टेक्स्ट को formula एडिटर विंडो में दरजेल तरीके से लिखते हैं और लिखें इसके बाद दो new lines लहाजा substitution के बाद markup इस तरह से screen पर नजर आएगा तो brackets का इस्तमाल करके हमने numbers यानी एदाद को substitute कर लिया ठीक है यहाँ आपके लिए एक मश्क है quadratic equation को हल करने के बाकी steps को मुकमल करें दोनु नताईज को अलग-अलग दिखाएं alignments और spacing तबदील करके steps को format करें जहां कहीं भी जरूरत हो लंबी gap यानी खाली जगा और नई lines जोड़ें मंदर जजैल formula लिखें pi 3.14159 की तरह या बराबर है अब हम Libre Office Math में Greek characters, brackets और equations पर इस tutorial के आखिर में आ गये हैं मुक्तसर में हमने मंदर जजैल मौजू सीखे Greek characters का इस्तमाल करना जैसे alpha, beta, theta और pi brackets का इस्तमाल करना quadratic equation को हल करने के steps याने अमल को लिखना Spoken Tutorial Project Talk to a Teacher Project का हिस्सा है जिसे MHRD हुकुमत हिंद ने ICT के कौमी खौंदगी मिशन के जरिये हिमायत की है इस प्रोजेक्ट की मौवनत Spoken-Tutorial.org ने की है इस मिशन पर मजीद मालूमाद दर्जे लिंक पर दस्तियाब है इस टिटोरियल का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानी वजाहत अहमद ने की है हमारे साथ शरीक होने के लिए बहुत शुक्रिया